शादी तय होने के बाद से ही शिल्पा की जेठानी का मुंह बना हुआ था, क्योंकि शिल्पा अपनी जेठानी रजनी से ज्यादा सुंदर थी। इसी बात को लेकर रजनी के मन में शिल्पा के लिए जलन पैदा हो गई थी। शादी के बाद सब लोग नई बहू के आने से बहुत खुश थे। रजनी, शिल्पा बहुत देर से बैठी हुई है, एक काम करो, तुम ही उसकी अटैची में से कोई अच्छा सा सूट निकाल दो ताकि वो नहा धोकर तैयार हो जाए। उसे हलवे की रीत भी करनी है, नई बहू है इसीलिए हलवा बनाने में तुम उसकी मदद कर देना और उसे सारा सामान बता देना कि कौन कौन सा सामान कहाँ रखा है। माँ जी, मैं जब शादी होकर आई थी मुझे तो किसी ने नहीं बताया था कि कौन सा सामान कहाँ रखा है, मैंने तो खुद ही ढूंढ लिया था रसोई में से। आप तो मेहमानों की खातिरदारी में ही लगे हुए थे। ऐसी बात नहीं है, मैंने सारा सामान पहले ही हलवे का रसोई की स्लैब पर निकाल कर रख दिया था ताकि तुम्हें कोई दिक्कत ना हो। ये बात तुम शायद भूल गई हो बहू, अगर नहीं कर सकती हो तो मुझे कह दो, मैं ही रसोई में चली जाती हूँ। ठीक है, बता दूंगी, आप जाकर पूजा की तैयारी करो। शिल्पा बहू, रजनी तुम्हें हलवा बनाने की सारी सामग्री दे देगी। आज माँ दुर्गा के लिए तुम्हें हलवा बनाना है। रिवाज के मुताबिक नई बहू के हाथ से सबसे पहले हलवा ही बनवाया जाता है और उस हलवे का भोग माँ दुर्गा को लगाया जाएगा। मम्मी जी, मैंने आज से पहले बस एक बार ही हलवा बनाया है, आप मेरी थोड़ी हेल्प कर दोगे? हाँ हाँ, मैंने रजनी को बोल दिया है, हलवा बनाने में ये तुम्हारी मदद कर देगी। अभी नौ बजे हैं, पूजा का टाइम ग्यारह बजे है, तब तक तो सब कुछ रेडी हो जाएगा। चलो रजनी, अब तुम शिल्पा के साथ रसोई में लग जाओ। शिल्पा के साथ सुशीला पूजा की तैयारी में लग गई। शिल्पा को लगा कि रजनी उसकी हेल्प करेगी, पर रजनी ने उसे कुछ देर में लौटने का बहाना कर दिया। शिल्पा, तुम रसोई में जाओ, मैं अभी थोड़ी देर में आती हूँ। रजनी अपने कमरे में चली गई और शिल्पा रसोई में उसका वेट करती रही। रजनी को रसोई में आने में आधे घंटे से ऊपर लग गया। जानबूझकर उसने ऐसा किया। शिल्पा, सॉरी, मुझे आने में देर हो गई। अरे वो कपड़े प्रेस कर रही थी। तुम्हारे जेठ जी को भी आज ही वो कुर्ते पजामा चाहिए था जो बिना प्रेस का रखा था। ये भी बड़ा परेशान करते हैं। चलो मैं तुम्हें सामान निकाल देती हूँ। ये रहा देसी घी, ये रही चीनी और ये रही सूजी। तुम हलवा बनाने की तैयारी करो, कुछ समझ में ना आए तो पूछ लेना। तब तक मैं ड्राई फ्रूट काट देती हूँ। ठीक है भाभी। शिल्पा हलवा बनाना शुरू करती है। हे माँ दुर्गा, मैं आपके प्रसाद के लिए हलवा बना रही हूँ, आपके आशीर्वाद से हलवा सही बन जाए, बस यही प्रार्थना करती हूँ। <laughs> जितनी मर्जी प्रार्थना कर ले, पर हलवा बिल्कुल ठीक नहीं बनेगा। अपने रंग रूप पर तुझे बड़ा गुरूर है ना, अब जब हलवा खराब बनेगा तो ये सब रंग रूप धरा का धरा रह जाएगा। माँ जी से ऐसी डांट पड़ेगी ना कि हमेशा याद रहेगी। तभी शिल्पा का पति रवि रसोई में आ जाता है।
पंडित जी पूजा के लिए आ गए हैं। माँ पूछ रही हैं हलवा कितनी देर में बन जाएगा?
बस तैयार हो गया है, भाभी ड्राई फ्रूट दे रही है, वो डाल दो। आप बोल दो माँ जी को कि हलवा बन चुका है। शिल्पा से मिलने के बहाने हलवे के लिए बोलने के लिए आ गए देवर जी, मैं सब जानती हूँ। <laughs>
नहीं भाभी, ऐसी बात नहीं है, आप भी ना जब देखो मजाक करते रहते हो। अच्छा मैं माँ को बोल देता हूँ।
शिल्पा, ड्राई फ्रूट मैंने डाल दिया है, तुम प्रसाद का निकाल लो, फिर हम माँ जी के पास चलते हैं। रजनी अब तक अपना काम कर चुकी थी। शिल्पा जब रवि से बात कर रही थी, रजनी ने ड्राई फ्रूट डालने के बहाने हलवे में नमक डाल दिया। रजनी मन ही मन बहुत खुश हो रही थी कि उसने हलवे को खराब कर दिया। अचानक शिल्पा रजनी के गले लग जाती है। भाभी, थैंक यू सो मच, आपने मेरी इतनी हेल्प की। आप बहुत अच्छे हो भाभी, मुझे सचमुच आपसे एक बड़ी बहन का प्यार मिला है। थैंक यू सो मच भाभी। शिल्पा ने अपनेपन से रजनी को गले लगाया तो रजनी थोड़ी भावुक हो गई। उसे लगा कि शायद उससे बहुत बड़ी भूल हो गई है, पर अब तक तो बहुत देर हो चुकी थी। रजनी गलती कर चुकी थी, उसने हलवे में नमक मिला दिया था, अब वो कुछ नहीं कर सकती थी। शिल्पा हलवा लेकर पूजा में जाती है और अपने हाथों से माँ दुर्गा को हलवे का भोग लगाती है। बहू, अब इस प्रसाद के हलवे को सब में बांट दो। जी माँ जी, मैंने तो बहुत बड़ी भूल कर दी, हलवे में नमक डाल दिया, अब बेचारी शिल्पा को डांट पड़ेगी। हे माँ दुर्गा, मुझे क्षमा कर देना, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई। शिल्पा सभी में प्रसाद का हलवा बांट देती है। आप सब लोग खाकर बताओ, बहू ने कैसा हलवा बनाया है, देखने में तो बहुत स्वादिष्ट लग रहा है, मैं भी खाकर देखती हूँ।
भाई वाह, बहुत टेस्टी हलवा है। क्या बात है शिल्पा, तुमने तो बहुत स्वाद प्रसाद बनाया है। शिल्पा, प्रसाद बहुत स्वादिष्ट बनाया तुमने।
हाँ, हलवा बहुत बढ़िया है, जीती रहो बहू, माँ दुर्गा तुम्हारे हाथ का हलवा खाकर बहुत प्रसन्न होंगी। बिल्कुल बराबर की चीनी डाली है हलवे में, मीठा ना कम ना ज्यादा। माँ जी, हलवा बनाने में रजनी भाभी ने मेरी बहुत हेल्प की है, इसीलिए मैं इतना अच्छा हलवा बना पाई। रजनी समझ गई थी कि ये सब माँ दुर्गा का चमत्कार है। उन्हीं के चमत्कार से खराब हलवा ठीक हो गया और हलवे में नमक का असर नहीं हुआ। माँ दुर्गा ने शिल्पा की प्रार्थना को सुना और शिल्पा के हाथों का बना हलवा सभी को बहुत अच्छा लगा। रजनी जान चुकी थी कि अपने चमत्कार के द्वारा माँ दुर्गा यही बताना चाहती है कि वो शिल्पा से प्रसन्न है और शिल्पा एक अच्छी इंसान है। तभी माँ दुर्गा ने उसकी मदद की। सब मिलकर माँ दुर्गा को प्रणाम करते हैं। रजनी माँ दुर्गा से क्षमा मांगती है। उधर शिल्पा मन ही मन माँ दुर्गा को उसकी प्रार्थना सुनने के लिए धन्यवाद।